अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, welcome back. आज की वीडियो का टॉपिक है add random point to point group in civil 3D। अगर आपके पास मल्टीपल points हैं और आपने उन पॉइंट को मैनेज करने के लिए अपने ग्रुप क्रिएट किए हुए हैं, तो जनरली जो civil 3D में ऑप्शन यूज़ होती है वो हम पॉइंट नंबर, ओके, और डिस्क्रिप्शन वगैरह के जो है यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन होती है with number matching, with elevation matching, with name matching, okay, raw description, full description. तो यहाँ से अगर हमने पॉइंट अपने किसी point group में लेने हों तो ये पांच चीज़ें जो हैं इनका होना लाजमी होता है, अदरवाइज जो है ये पॉइंट हम डायरेक्टली इंक्लूड नहीं कर सकते हैं न्यू ग्रुप में। तो आज की जो वीडियो है इसमें हम देखेंगे कि हम अपने रैंडम पॉइंट को बगैर किसी डिस्क्रिप्शन और बगैर किसी नंबर के, ठीक है, वो हम कैसे कर सकते हैं। इसके लिए मेरे पास ये ऐड इन है, add point to point group के नाम से। तो यहाँ पे हम अपना point group क्रिएट कर लेते हैं। पहले यहाँ पे मेरे पास जो points हैं बाय डिफ़ॉल्ट जो कि आल point group में ही आते हैं, तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके एक न्यू ग्रुप क्रिएट करता हूँ और मैं इसको नेम दे देता हूँ। यहाँ पे मैं इसको 01 का नाम दे देता हूँ। ओके, ग्रुप हमारा क्रिएट हो गया यहाँ पे। ओके, अभी हमने इसमें अपने पॉइंट ऐड करने हैं, रैंडम पॉइंट। हमने बाय डिफ़ॉल्ट ऑप्शन यूज़ नहीं करनी, जस्ट मैं यहाँ से ये ऐड पॉइंट की मैं कमांड लेता हूँ। यहाँ पे मुझे पूछा जा रहा है यहाँ कमांड बार में pick a point group. Okay, तो यहाँ पे मैं इसको 01 का नाम देता हूँ। अभी यहाँ पे मेरे पास जो है कोई ग्रुप अगर आपके पास है तो आप डायरेक्टली उसको भी ले सकते हैं, और अगर आपने रैंडम पॉइंट ऐड करने हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ये रैंडम पॉइंट क्रिएट करता हूँ। रैंडम पॉइंट क्रिएट करने से पहले मैं इस ग्रुप को स्टाइल असाइन कर देता हूँ ताकि हमारे जो पॉइंट हैं वो हमें पता चल जाए कि जो इसमें ऐड हो रहे हैं। ओके, ये मार्कर स्टाइल है और ये लेबल स्टाइल है। अभी यहाँ पे हम अपने जो है वो पॉइंट ऐड करते हैं। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, ओके, एंटर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो स्टाइल हमने असाइन किया है वो यहाँ पे points को असाइन हो गया है। मैं फिर इस पर क्लिक करता हूँ। सपोज मुझे यहाँ पे कुछ पॉइंट चाहिए, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मैं इनको एंटर करता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हमारा न्यू ग्रुप जो है वो क्रिएट होता जा रहा है points का। जहाँ पे जो भी पॉइंट मुझे रिक्वायर्ड है मैं जस्ट उसको सिलेक्ट कर रहा हूँ, एंटर कर रहा हूँ, वो मेरा इस ग्रुप में इंक्लूड हो रहा है।
ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितनी आसानी से हम अपना जो है काम जो है वो कर सकते हैं, बजाय इसके कि हम हर दफ़ा वहाँ पे जाके इनके पॉइंट नंबर पहले चेक करें, इन पॉइंट के नंबर क्या है या इनकी डिस्क्रिप्शन क्या है। ओके, तो ये ऐसे आप जो है ड्राइंग स्पेस में रहते हुए ही, मॉडल स्पेस में रहते हुए ही आप अपने points को जो है वो न्यू ग्रुप में क्रिएट कर सकते हैं। आप इसमें मल्टीपल ग्रुप भी क्रिएट कर सकते हैं और सिंगल ग्रुप में भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने कोई पॉइंट रिमूव करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एंटर करता हूँ, यहाँ से ये पॉइंट जो रिमूव हो जाएंगे इस ग्रुप में से, और ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो ऑल ग्रुप में, ये जो ऑल पॉइंट होता है यहाँ पे, ये बाय डिफ़ॉल्ट जितने भी पॉइंट क्रिएट होते हैं वो इसी में होते हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफ़िज़।